ही एवरीवन, आज हम करेंगे next topic Hardy weinberg equilibrium या फिर Hardy Weinberg principle. Topic थोड़ा मुश्किल है, इसलिए थोड़ा ध्यान से समझिएगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा इजी वे में समझाने की कोशिश करूँगी। तो let's start. तो Hardy weinberg equilibrium फिर Hardy Weinberg principle, Hardy and Weinberg दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये प्रिंसिपल दिया। उन, उनका जो ये मेन प्रिंसिपल था Hardy weinberg principle, ये एक ऐसी टाइप की पॉपुलेशंस पे था जो कि एक ऐसे एरिया में रहती है जहाँ से ना तो कोई बाहर जाएगा और ना ही कोई अंदर आएगा। मतलब जो Hardy weinberg equilibrium है वो एक ऐस इस तरह के एक पॉपुलेशन पे अप्लाई होता है जहाँ से कोई भी एक इंडिविजुअल ना तो बाहर जाए और ना और ना ही बाहर से कोई इंडिविजुअल अंदर आ पाए। मतलब जो ये पॉपुलेशन है उसी पार्टिकुलर एरिया के अंदर ही अंदर रहेगी। तो इन शॉर्ट आप खुद भी समझ सकते हो कि अगर कोई पॉपुलेशन एक एरिया के अंदर रह रही है जहाँ से ना ही कोई कोई बाहर जा रहा है ना ही कोई अंदर आ रहा है, तो उस वे में ऐसी जगह पे ऐसी पॉपुलेशंस के अंदर evolution होने के कोई चांसेस नहीं है, है ना, कोई भी चांसेस नहीं है। लेकिन जो ये सिचुएशन है, ये जो थ्योरी है, ये एक थ्योरेटिकल है, नाम ही इसका थ्योरी रख कह, कह सकते हैं हम, क्योंकि एक थ्योरेटिकल सिचुएशन है, क्योंकि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि ना कोई बाहर जाए और ना ही कोई अंदर आ पाए, इसलिए एक थ्योरेटिकल सिचुएशन है। तो हमें इस अब एग्जैक्ट समझ में ये समझ में आना है, हमें ये एग्जैक्ट समझना है कि जो Hardy weinberg equilibrium है वो एक ऐसी टाइप की पॉपुलेशन के लिए एप्लीकेबल होता है जहाँ से ना तो कोई इंडिविजुअल बाहर जाए और ना ही कोई इंडिविजुअल अंदर आए, ठीक है। सेकेंड वन, अब यहाँ पे हमें इसके बाद ये पढ़ना चाहिए कि जो Hardy weinberg equilibrium है इसे टोटल पांच तरह के फैक्टर अफेक्ट करते हैं। फाइव फैक्टर्स जो है इसे अफेक्ट करते हैं और वो कैसे अफेक्ट करते हैं वो हम पढ़ते हैं, ठीक है। पांच फैक्टर आपको पता ही होगा, ये हमने रटे हुए हैं बिल्कुल, है ना, एनसीईआरटी से। पहला जीन फ्लो। जीन फ्लो का मतलब क्या है? जीन फ्लो का मतलब कोई एक जीन वहाँ से चला जाए। मतलब कैसे, जैसे मैंने अभी यहाँ पे पॉपुलेशन ली आपको, ठीक है, मैंने यहाँ पे एक पॉपुलेशन बनाई, एक एरिया है जहाँ पे कोई पॉपुलेशन रह रही है, उनके ढेर सारे इंडिविजुअल्स रह रहे हैं, ठीक है। जीन फ्लो का मतलब क्या है, यहाँ से कोई एक इंडिविजुअल जो है बाहर चला जाए एंड किसी दूसरी पॉपुलेशन में रहने चला जाए, ठीक है, किसी दूसरी और पॉपुलेशन में रहने चाहिए। पहली पॉपुलेशन, सेकंड पॉपुलेशन, एक इंडिविजुअल यहाँ से चला गया और दूसरी पॉपुलेशन के अंदर चला गया। मतलब यहाँ से जो इस पॉपुलेशन एक इंडिविजुअल गया है तो इंडिविजुअल के अंदर जीन्स भी हैं, डीएनए भी है, तो उसके साथ वो जीन भी चला गया, तो मतलब जीन फ्लो हो गया, ठीक है। अगर ऐसा हुआ, कोई जीन फ्लो हो गया, मतलब कोई इंडिविजुअल चला गया, तो Hardy weinberg principle apply नहीं होगा। Okay, and second one factor आता है हमारा जेनेटिक ड्रिफ्ट। जैसे कि हमने अभी ऊपर पढ़ा कि यहाँ पे कोई एक इंडिविजुअल अगर बाहर चला जाए और दूसरी पॉपुलेशन में चला जाए तो वो होगा जेनेटिक जीन फ्लो। उसी तरह अगर इसी पॉपुलेशन में, ठीक है, ये हमारी पहली पॉपुलेशन पहले वाली, अगर इसमें से कोई एक इंडिविजुअल, मान लीजिए ये वाला इंडिविजुअल किसी और पॉपुलेशन में जाने की बजाय एक ऐसे एरिया में चला जाए जहाँ पे वहाँ जहाँ पे वो खुद अपनी पॉपुलेशन बनाए, ठीक है, और यहाँ पे उसकी जनरेशन हो जाए, ठीक है, वो खुद की एक अपनी अलग से पॉपुलेशन बना ले, ठीक है, अपनी एक नई स्पीसीज बना ले, तो वही कहलाती है जेनेटिक ड्रिफ्ट। समझ में आ गया।
कि अगर कोई एक इंडिविजुअल किसी दूसरी पॉपुलेशन में रहने के लिए चला जाए तो उसे बोला, उसे हम क्या बोलेंगे, जीन फ्लो बोलेंगे। जबकि अगर कोई एक इंडिविजुअल अपनी खुद की एक कॉलोनी बना ले, अपनी खुद की एक स्पीसीज बना, अपनी खुद की एक पॉपुलेशन बना ले, उसे हम कहेंगे जेनेटिक ड्रिफ्ट। तो इस केस में आप बताओ, जैसे कि हमने कहा कि ये हमारी ओरिजिनल थी पॉपुलेशन थी एंड ये हमारी न्यू पॉपुलेशन है ये, ठीक है, ये ओरिजिनल वाली थी और ये कौन सी आई, न्यू वाली जो नई बनी और ये जो पहले ओरिजिनल थी। तो जो अब ये जो नई बनी है, इस नई वाले में ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलेंगे क्योंकि इसमें एक ही तरह के काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन लोग हैं, इसमें थोड़े अलग अलग तरह के हैं। तो उस ऐसी कंडीशंस में जो ओरिजिनल वाली पॉपुलेशन है ये थोड़ी फेड सी हो जाती है। क्या हो जाती है, फेड, मतलब इसका थोड़ा प्रभाव कम हो जाता है। तो इसीलिए हम इसे फाउंडर इफेक्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आपने नाम सुना ही होगा फाउंडर इफेक्ट। I think आपको अब समझ में आ गई होगी जेनेटिक ड्रिफ्ट की डेफिनेशन, ठीक है। जेनेटिक ड्रिफ्ट की डेफिनेशन में हम हमें सबसे मुश्किल वर्ड यही लगता है, फाउंडर इफेक्ट आखिर होता क्या है। तो फाउंडर इफेक्ट वही होता है जिसमें जो ओरिजिनल पॉपुलेशन है, नई पॉपुलेशन बनने की वजह से ओरिजिनल वाली थोड़ी सी फेड हो चुकी है, इसका प्रभाव थोड़ा कम हो चुका है और जिस इसका मतलब यहाँ भी ये थोड़ी फोंड हो चुकी है, ठीक है। और इसे ही हम क्या बोलते हैं, फाउंडर इफेक्ट। और अगर ऐसा हो गया तब भी हमारा Hardy weinberg principle या इक्विलिब्रियम अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। थर्ड वन, थर्ड वन होता है हमारा जीन रिकॉम्बिनेशन। ये सबसे नॉर्मल है, ये हम सबको पता ही, एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है कि जो री अगर रिकॉम्बिनेशन हो गया तो अगर रिकॉम्बिनेशन हो जाता है तब भी हमारा कोई Hardy weinberg principle अप्लाई नहीं होता। और मोस्टली जो रिकॉम्बिनेशन है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ज़्यादा होते हैं इसके चांसेस, ठीक है। फोर्थ वन इज़ म्यूटेशन. अगर किसी भी इंडिविजुअल में कोई म्यूटेशन आ जाए, उसके डीएनए में कोई म्यूटेशन आ जाए तो वहाँ भी जी तो जो डीएनए चेंज हो जाएगा और अगर डीएनए चेंज हो गया तो हमारा Hardy weinberg equilibrium अप्लाई नहीं होगा। उसी तरह नेचुरल सिलेक्शन भी एक फैक्टर बनता है। जो दोनों टॉपिक है थोड़े बड़े हैं, इसे हमें ब्रीफली पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो हम आगे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इन सब चीज़ों को पढ़ के आपको क्या पता चला, हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में कहा था कि जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन में से ना से कोई एक अंदर, ना कोई बाहर जाना चाहिए, ना ही कोई अंदर आना चाहिए, मतलब evolution नहीं होगा उस केस में, मतलब कि कोई भी इंडिविजुअल ना तो बाहर जाए ना ही अंदर आए। इसका मतलब क्या है कि वहाँ से किसी भी तरह का कोई डीएनए चेंज ना हो। यही समझ में आता है हमें कि मतलब इन शॉर्ट हमें क्या कहना चाहता है कि डीएनए कुछ भी किसी भी हालत में चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है, चेंज नहीं होना चाहिए। डीएनए चेंज नहीं होना चाहिए मतलब जीन्स, ठीक है, एंड जीन्स मतलब होता है एलील्स, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डेफिनेशन अच्छे से समझ में आ जाएगी Hardy weinberg equilibrium की, कि उसमें वही बोलता है, Hardy weinberg theorem क्या बोलती है कि जो फ्रीक्वेंसी ऑफ एलील है पॉपुलेशन के अंदर वो कांस्टेंट रहनी चाहिए, ठीक है।
तो यहाँ पे हमें समझ में आ गया कि नॉर्मल बात क्या कहता है ये, डीएनए से याद रखो कि डीएनए चेंज नहीं होना चाहिए, मतलब डीएनए का मतलब जीन चेंज नहीं, जीन चेंज नहीं होना चाहिए, मतलब एलील चेंज नहीं होने चाहिए। और यही हमारी Hardy weinberg theorem बोलती है कि frequency of alleles in population remain constant generation to generation, generation to generation तक हमारी जो फ्रीक्वेंसी ऑफ एलील्स हैं, मतलब एलील्स हैं वो सेम रहने चाहिए, कांस्टेंट रहने चाहिए, उसमें किसी तरह कोई चेंज नहीं आना चाहिए। I think अब आपको समझ में आ जाएगी Hardy weinberg theorem की डेफिनेशन। सो मैंने आप इसकी डेफिनेशन लिख दी है Hardy weinberg theorem की, जो मेन डेफिनेशन है इसकी कि जी frequency of alleles in population remains constant generation to generation, and population में कोई भी माइग्रेट ना करे और ना ही इमाइग्रेशन हो, ठीक है, मतलब ना ही कोई अंदर आए और ना ही कोई बाहर जाए। ओके, एंड थर्ड वन, अगर ऐसा ऐसे पॉसिबल हुआ तो यहाँ पे म्यूटेशन भी नहीं होनी चाहिए। ऑब्वियस बात है म्यूटेशन होगी ही नहीं अगर कोई ना ही बाहर जाएगा ना ही कोई अंदर आएगा, ठीक है। उसी तरह अगर एलील की फ्रीक्वेंसी में किसी तरह कोई चेंज आया तो वहाँ पे evolution हो जाएगा और evolution हमें इस थ्योरम में नहीं करना है, ठीक है। वही इनका कहना था हार्डी वाइनबर्ग, हार्डे और वाइनबर्ग का यही कहना था कि evolution नहीं होना, अगर evolution नहीं करना तो ये ये हमें अप्लाई करने पड़ेंगे, ठीक है। तो एक छोटा सा प्रिंसिपल था एंड ईजी भी था और उसी बेस पे इन्होंने एक इक्वेशन भी दी थी, P square plus two P Q plus Q square equals to one, मतलब sum total of all allelic frequencies is one, sum total of all allelic frequencies is one रहनी चाहिए, ठीक है। एंड ये आपको पता भी, आपने इसके बेस पे क्वेश्चंस भी किए होंगे एन सी ई आर टी में 12th में। सो, अब हम एक छोटा सा टॉपिक पढ़ लेते हैं म्यूटेशन का, कि म्यूटेशन किस किस तरह हो सकते हैं, कैसे कैसे इसके फैक्टर्स रहते हैं, कि मतलब कैसे कैसे म्यूटेशन हो सकता है। पहले मैंने लिखा जीन म्यूटेशन। जीन म्यूटेशन मतलब अब तो समझ में आ जाना चाहिए, जीन म्यूटेशन मतलब डीएनए में किसी तरह कोई चेंज आना, तो मतलब यहाँ पे चेंज इन डीएनए, अगर डीएनए में किसी तरह कोई चेंज आता है तो वहाँ पे डीएनए म्यूटेशन, जीन म्यूटेशन होगा। और यहाँ पे डीएनए में चेंज आने का मतलब क्या है कि उसके न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस में चेंज आना, ठीक है, सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड के जो सीक्वेंस है उसमें किस तरह का कोई चेंज आया तो वहाँ पे मतलब डीएनए चेंज हो चुका है। अब वो जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस है वो कैसे चेंज हो सकता है, यहाँ या तो कोई उसमें न्यूक्लिक बेस ऐड हो जाए या फिर डिलीट हो जाए या फिर कुछ और रिप्लेसमेंट हो जाए, ठीक है, ये पॉसिबल यहाँ पे हो सक पॉसिबिलिटी यहाँ पे हो सकती है। अगला होता है क्रोमोसोमल एब्रेशन। क्रोमोसोमल एब्रेशन मतलब वो यहाँ पे क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में चेंज आना, ठीक है, क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में अगर कोई डिफरेंट आया, डिफरेंस आया स्ट्रक्चर में, किसी तरह कोई चेंज आया तो वही कहलाता है हमारा क्रोमोसोमल एबरेशंस। एंड आपको पता है कि क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में किस किस तरह से चेंजेस आ सकते हैं, या तो उसकी जो आर्म है, क्रोमोसोम की जो आर्म है वो डिलीट हो जाए, या फिर वहाँ पे वो क्या, या फिर क्या हो जाए डुप्लीकेट हो जाए, या फिर इन्वर्स हो जाए। ये सब हमने पढ़े हुए हैं, ठीक है, अच्छे से पढ़े हुए हैं। एंड क्रोमोसोमल न्यूमेरिकल म्यूटेशन में नाम से पता चल रहा है यहाँ पे जो क्रोमोसोम के जो नंबर में चेंज आएगा, ठीक है, यहाँ पे क्रोमोसोम का नंबर चेंज होगा। एंड ये भी आपने पढ़ा हुआ है। ये दो तरह का होता है आगे, हम्म, Aneuploidy and euploidy. Aneuploidy में होता है किसी तरह कोई गेन या लॉस होना, किसका, टू क्रोमोसोम का, कोई टू वन और मोर, सॉरी वन और टू क्रोमोसोम में कोई गेन या लॉस हो जाना ही क्या कहलाता है, एन्यूप्लोइडी कहता है। पूरा क्रोमोसोम की बात हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे होता है गेन या लॉस ऑफ वन या मोर जीनोम। यहाँ पे जीनोम में कोई लॉस या गेस, लॉस या फिर गेन होना, जीनोम में लॉस या फिर गेन होना वो कहलाता है यूप्लोइडी। एंड एन्यूप्लोइडी में लॉस या फिर गेन होना किसका, क्रोमोसोम का, ठीक है। ये यहाँ पे एक मेन डिफरेंस है एंड ये होता है न्यूमेरिकल म्यूटेशन।